आप देखिए ये ब्रेज जो है ये ब्रेज फोल्ड हो रहा है आप देखिए दिरे-दिरे में दिखाने कोशिस कर रहा हूं आपको थ्वा से जूम करके दिखा रहा हूं आपको ये जो ब्रेज है आप दोनों तरफ से फोल्ड हो रहा है मैं आपको पूरे दिखाने कोशिस कर आपको और ये बहुत जनक है यहां पर और यह इंडिया के लिए बहुत बहुत बड़ा चीज है यहां पर की एक ऐसा रोड जो फोल्ड होता है और यह जो गली नदी है ब्रिज बना हुआ है और जो पानी की जहाज होती है जो बड़ी बड़ी फोल्ड हो जाती है और यह हमारे सुरच्छा के जवान यहां पर लगे हुए है और यह सब यहां के देख रिख कर रहे हैं और इसके टाइमिंग जो है सर कितनी घंटे यह रहती है ज़र सब्सक्राइब करें आगा आज आज तक रहे है और यह दो कि अज़ीं घंटे का प्रेंटे का तक यह होगा सिफ का और मैं पूरा दिखा रहा हुआ आपको फोल्ड हो रहा है फोल्ड होकर के पूरा पूरा है इड्रोलिक सिस्टम इसको बनाया गया है जो मैं आपको दिखाने की कोसिस कर रहा हूँ आपको बिल्कुल अब फोल्ड होता हुआ अग्दम आपने अंदिम छोर तक ये जा चुका है लगभग और देखिए पुरा ब्रीज गजब का और मैं सारी तस्वीरे और दिखाने कोसिस करूँगा यहां से और मैं अभी दर्स दिखाने कोसिस कर रहा हूँ अब देखिए यह रोड बिल्कुल सुनसान हो गया क्योंकि सबको मालूम है यहां से अब कोई गारी पास्व नहीं होने वाला है इसलिए यहां से यहां से या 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 नियुजट इंडिया कि अधान आज अज संसां कि टोफ एक हुआ है यहां अब जो ब्री देख रहे हैं पुरी तरह से ब्रीच यह वूट चूकी है और अब यहां से जो पानी की जहाज होगी पानी की जो आज होगी पानी की जोशीफ होंगे वो अब अंदर पास करेंगे उधर तो जाएंगे समुद्र के वर जाएंगे यहां से मैं बता दूँ यह कलकता का डॉक पॉइंट है और यहां पर बहुत बड़ा बंदरगाह है जो सारी जगह से विदेसों समान यहां पर आती है आप जेक्ट सेकते हैं हमारे तीछे यहां पर ऐसे बहुत सारे जीशे है जो मैं आपको दिखाने कर रहा हूं लगातार है यह तसमीरों में यह तरह अपर उठ गई है औस यह उठी Rate में ऊधर भी इतना ही एसे ही उठा हुआ रहता है तो सब्सक्राइए और साफर से सब्सक्राइब दुष आंगे कर दो फन्हें कर दो एलिज को घलूजगे लिए ऐस्टे मेट लुटब रोब सामगर बीच मेटेदा कर दोड़ के लगाओंगें अजसरी है